हेलो फ्रेंड्स, रेनुका हुम किचन में आपका स्वागत है आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक नई रेस्पी रेडी मिक्स कुलाब जामुन इस कुलाब जामुन को बनाने के लिए हमें चाहिए होगा एक रेडी मिक्स का पैकेट दूद, चीनी, इलाइची और तलने के लिए रिफाइंड ओयल आप इसकी जगे गी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं यहां हमने स्रीजी रेडी मिक्स कुलाब जामुन का पैकेट इस्तेमाल किया है आप किसी भी कमपनी का रेडी मिक्स इस्तेमाल कर सकते हैं गैस का फ्लेम हमने आउन कर दिया है और इस पर एक भगोना रखा है अब इसमें हम रिड़ कप के करीब पानी डाल रहे है अब इसमें हम एक कप चीनी डालेंगे और इसे बॉइल होने देंगे जब तक चास्नी बॉइल हो रही है हम रेडी मिक्स को मिक्स कर लेते हैं यहां हम दूद डालकर रेडी मिक्स मिक्स करेंगे आवशक्त के रुस्ता थोड़ा थोड़ा दूद डालेंगे इसका हमें एक चिकना डोर तयार करना है जैसे हम रोटी का डोर तयार करते हैं बिल्कुल वैसे ही डोर तयार करना है अच्छे से मसलते हुए इसका डोर हम तयार करेंगे डोर हमारा रेड़ी हो गया है चास्नी में हम कुटी हुई इलाइची डाल रहे हैं अब इसमें हम केसर डाल रहे हैं केसर से बहुत अच्छा कलर और खुस्वूत दोनों आती है अब जो हमने डो तयार किया है इसकी हम छोटी छोटी लोईयां बनाएंगे आप अपने हिसाब से बड़े या छोटे गुलाब जामून बना सकते हैं हातों पर थोड़ा सा तेल लगा कर उसे ग्रीस कर लेंगे और दोनों हाथों से दबाते हुए इसकी गोल गोल लोईयां बनाएंगे इसे बहुत ही चिकना बनाना है तक इसमें क्रेक ना आने पाए अगर क्रेक आएंगे तो आपके गुलाब जामून बिल्कुल अच्छे नहीं बनेंगे आप इसे जितना चिकना कर सकेंगे उतना ही गुलाब जामून स्वाधिस्ट बनेगा चासनी को बीच बीच में चलाते रहिए और उसे चेक करिए चासनी को ऐसे दबा कर देखिए हातों में चिपक रही है या नहीं इसके हमको 2 या 3 तार की चासनी नहीं बनानी है बस हातों में थोड़ा सा चिपकनी चाहिए चासनी अब हमारी मन के रेडी हो गई है इससे हम साइड में रखते हैं अब हम एक कढ़ाई लेकर गैस पर रखेंगे और इसमें रिफाइंड ऑई डालेंगे आइल को गर्म होने देंगे जब ऑईल अच्छे से गर्म हो जाएगा गैस का फ्लेम हम एकदम मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर हम कुलाब चामुन की यह गोलियां डालेंगे धीमियाज पर हमें सभी काम करना है तब गोलियां नीचे से अच्छे से सिख जाएंगी तब साइट से ऑईल को हम हिलाएंगे ताकि हर तरफ से गोलियां सिख जाएंगे डायरेक्ट गोलियों के उपर हम कल्ची नहीं चलाएंगे इससे गुलाब जामुन तूटने का डर रहेगा जब सब तरफ से गुलाब जामुन सिख जाएंगे तो इससे हम एक जाली में निकाल लेंगे ताकि एक्स्ट्र ओयल निकल जाए इसी तरी की से हम बाकी के गुलाब जामुन भी फ्राई कर लेंगे बहुत जादा गुलाब जामुन एक बार में मद डालिए इसे छोटे छोटे बैचम में फ्राई करिए अब जो हमने चासनी तयार करके रखी थी उसमें यह गुलाब जामुन डालेंगे चासनी पूरी तरी से ठंडी नहीं हुई है यह हलकी गुलाब जामुन डाल रहे हैं बाकी के गुलाब जामुन हमारे फ्राई हो रहे हैं इन्हें भी हम जाली में निकाल रहे हैं हमारे सभी गुलाब जामुन फ्राई हो गए है अब इने हम चास्टी में डाल रहे हैं और इसे एक से दो घंटे के लिए छोड़ देंगे दो घंटे बाद हमारे गुलाब जामुन अच्छी तरीकी से भीग गए है और इने हमने एक बॉल में निकाल लिया है हमारे गुलाब जामुन खाने के लिए तयार है धन्यवाद